से हैं। हालाँकि आज खबरें कितना असर डालेंगी ये कहना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि ग्लोबल सेंटिमेंट कमजोर है। फिर भी जरा समझते हैं कि फोकस कहां पर रहेगा। शरद बताइए क्या है आज नौ के नवरत्न?
जी बिल्कुल, सबसे पहले Titan के फोकस रखेंगे। Inline set of Q one numbers आए हैं और ओवरऑल जो सेम स्टोर सेल्स ग्रोथ है वो लगभग तीन परसेंट आई है। जो कस्टम ड्यूटी कट का जो इम्पैक्ट है जिस पे जो फ़ायदा हो सकता है लगभग 500 से लेके साढ़े पाँच सौ करोड़ तक का अगले छः महीने में देखने मिल सकता है। हालांकि कंपनी ने अपनी मार्जिन को, गाइडेंस को मेंटेन रखा है। डिलीवरी के टर्न अराउंड अर्निंग्स आए हैं। कंपनी जो है कामकाजी घाटे से कामकाजी मुनाफे में आ गई है और ओवरऑल बहुत स्ट्रेंथ देखने मिला है नंबर्स में। अब याद रखिए लॉजिस्टिक्स कंपनी जो होती है स्पेशली फेस्टिव सीजन के पहले जो होती है इनकी काम बढ़ जाती है, तो इन स्टॉक को जो है उस एंगल से भी ज़रूर देखिएगा। JK Tyre की बात करें तो यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ नंबर्स आए हैं जहाँ पे एबिटा मार्जिन लगभग 140 basis points year on year basis पे बढ़ा है। एवरेडी इंडस्ट्रीज़ की बात करें तो यहाँ पर भी परफॉर्मेंस में इंप्रूवमेंट आई है, ऑपरेशनल एफिशिएंसीज इंप्रूव हुई है और मार्जिन 220 पॉइंट्स का जो है बढ़त आया है। अशोका बिल्डकॉन एल वन बिडर आए हैं लगभग 1280 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट्स को लेके। हमारा जो उसके अलावा जो है एच ई जी फोकस में रहेगा जहाँ पे थर्टीन अगस्त को जो है कह सकते हैं कि कंपनी जो है शेयर स्प्लिट कंसिडर करने वाली है, तो एच ई जी को भी जो है अपने रडार में रखिएगा। यहाँ पे शेयर स्प्लिट की न्यूज़ आ सकती है थर्टीन अगस्त को। इसके अलावा यूनाइटेड स्पिरिट, यूनाइटेड ब्रूरीज जैसे स्टॉक्स भी फोकस पे रहेंगे। ये हमारा जो है सेवन स्टॉक है। यहाँ पे जो है गवर्नमेंट प्लान कर रही है कि टफर एड कर्व्स आ सकती है, स्पेशली लिकर मेकर्स जैसे कि कार्ल्सबर्ग, डाइजो, पर्नोड रिकार्ड। याद रखिए ये सारे जो सरोगेट एडवर्टाइजिंग होती है म्यूज़िक सीडीज़ की या मिनरल वाटर्स की जो इन ब्रांड्स के रहते हैं उस पर जो है जो है थोड़ी सी कर, जो है ओवरऑल टफर एड कर्व्स देखने मिल सकती है। आठवां स्टॉक रहेगा एस जी वी एन। आज जो है कोई बड़ा बिग बोल्ड ब्रोकरेज नहीं है तो हम खबरों वाले शेयर्स लिए हैं। यहाँ पे कैबिनेट अप्रूव की है इन्वेस्टमेंट प्रपोजल लगभग 670 मेगावाट की हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट नेपाल में, जहाँ पे कुल इन्वेस्टमेंट 5,800 करोड़ का रहेगा। आखिरी स्टॉक हमारा खबर का स्टॉक है, उसमें फोकस में रहेगा Neuland labs. Of course last week नतीजे बहुत स्ट्रांग आए थे और स्टॉक में तेज़ी बहुत देखने मिली थी। यहाँ पे खबर आ रही है कि एक इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल है जो कमर्शियलाइज हो सकता है अगले दो महीने में। अब ये मॉलिक्यूल जो है सेंट्रल नर्वस सिस्टम के ट्रीटमेंट जो डिजीज़ होती है उसके आसपास उसके ट्रीटमेंट के लिए यूज़ होगी और याद रखिए इसकी पोटेंशियल रेवेन्यू लगभग 500 से साढ़े सौ करोड़ हो सकती है। कंपनी में लगभग 90 मॉलिक्यूल्स इन लाइन पे हैं जहाँ पे 30 में से 30 से 40 परसेंट पेप्टाइड केमिस्ट्री का है। तो ये अहम खबर न्यूलैंड लैब्स के लिए है।
प्रिया शरद, ये सारे के सारे जो खबरों वाले जो शेयर हैं, जो ब्रोकरेज रिपोर्ट वाले, जो फोकस वाले जो शेयर हैं, उस पर आप नजर रखे जरूर चलिए। लेकिन देखिए बाजार की जो शुरुआत हो रही है ना, गिफ्ट निफ्टी जो संकेत दे रहा था उससे भी कहीं ज्यादा कमजोर, करीब सवा चार सौ अंक नीचे सेटल हुआ है निफ्टी चौबीस हजार तीन सौ के आसपास। गिफ्ट निफ्टी।